इंशॉरंस बेहत जरूरी है अब हम ये बात समझ रहे हैं खास तोर पर जब पैंड़मिक के बात समझ में आई कि एक इनशॉरंस होना एक फैमली के लिए एक इंडिविज्युल के लिए कितना जरूरी है इंपॉर्टन्ट है लेकिन साथी में कुछ गल्तिया हैं जो आप करत इनके ठेट सारे वीडियो आपको यूट्यूब बर मिलेंगे और वहीं से मुझे लगा कि इनका जो इंशॉरंस का वीडियो है उससे हम बहुत कुछ सीख सकने है तो इंशॉरंस आपका बहुत ही फेवरिट टॉपिक है और मेरा भी क्योंकि मुझे लगता हम इसमें बहुत ग गलतियां किया है और उससे सीखा है और आपके वीडियो से मैं सीखती हूं ही लेकिन ये बताईए कि इन्शॉरंस आपके इतने क्लोस क्यों है आप इस पर इतने इंडेफ विडियो क्यों किया है आप भी आभी रहसूस करते थे किया लोग आसपस बहुत गलतियां कर रहे है अगर आप किसी इंशॉरेंस कंपनी के CEO को बोलोगे कि भई एक यूट्यूब विडियो बनाओ इंशॉरेंस समझाओ तो, you know what I am trying to say, he has a stake in the insurance space, तो, maybe he won't be able to be that transparent, even if he wants to. And at the same time, me as a consumer has already faced some of the issues that millions of people in India are facing currently. तो, मेरे पापा के पास एक एक अंडावमेंट पॉलिसी थी, जिसका लाइफ कवरता सिर्फ दो लाक रुपे. And it's laughable. मतलब, दो लाक रुपे का लाइफ इंशॉरेंस is as good as nothing. And if you know about प्रधान मंत्री, जीवन जोती, बीमा योजना, वो दो लाक रुपे का लाइफ इंशॉरेंस बारा रुपे में भी मिलता है. तो उस बात के we were paying 20,000 रुपे every year. And उसका कुछ benefit हमको as such दिखने ही रहा था. And ये बात हमें 10 साल बात जाके notice इसलिए हुई. क्योंकि जब तक आपकी family में कोई financial distress नहीं है, तो आप कभी भी इस चीज़ पर ध्यान नहीं दोगे कि कितने premiums आप भरते हो, कितनी policies आपके पास है. But वो premiums, regular premiums होते हैं, those are not SIPs, जो आप अपनी इच्छा से किसी mutual fund में invest कर रहे हो. तो जिस दिन आपकी जब पे भार आएगा और जब आप नहीं afford कर पा रहे हो, तब आप लेकर बैठते हो कि अच्छा कहां कहां कितना पैसा जा रहा है, और कहां से हम बचत कर सकते हैं. सबसे पहला कि insurance को लोग, insurance product को यह नहीं समझते हैं. उसे वो एक insurance है जो आपके लिएक safety net का काम करेगा, पर हम उसे investment समझने लगते हैं. यह गलती नंबर एक करते हैं, insurance के साथ लोग? बिलकुल करते हैं, मेरे पास बहुत सारे questions भी आते हैं. पहला जो सबसे बड़ा, जो misconception है, लोग इसको cheapest tool of generating wealth समझते हैं. मतलब अगर हम term insurance की बात करें, तो मतलब काफी टाइम से YouTubers and you know bloggers are trying to raise awareness की term insurance is the one of the best life insurance is. अगर आपको अपनी life को secure करना है, इतना बड़ा cover आपको इतने cheap premium में नहीं मिलेगा. फिर लोग उसको ये सोचते हैं, उल्टा सोचते हैं, कि अच्छा, अगर 1000 रुपे का मैं premium दे रहा हूँ और 1 करोड का cover मिल गया, मतलब 1000 की SIP में 1 करोड का mutual fund कौन देता है आपको. तो लोग ये समझने लग जाते हैं. फिर लोग ये भी सोचते हैं, कि अच्छा ठीक है, एक करोड मिलने के लिए तो मरना पड़ेगा, स्वर्ख जाने के लिए मरना पड़ेगा. तो फिर लोग अपने 50-year-old, 60-year-old parents के लिए term insurance लेने का कोशिश करते हैं. कि उन पर dependence कोई नहीं है, तो फिर भी वो 60-year-old, 65-year-old parents का term insurance लेते हैं, उसका premium obviously एक हजार रुपे नहीं आ सकता है, बट लेट से 5-6,000 आता है, और फिर वो मैच करते हैं अपने दिमाग में, कि 60-year, 65-year के तो हो चुके हैं, इंसान कभी ना कभी तो जाता ही है, it's not like I want my parents to die, but even my parents agree, कि ठीक है यार, जाते-जाते, we will give you 1-2-0-0-0-0-0-0-0 benefit, let's take it. investment tool मान करते हैं यह जो गलती करते हैं और शाय इसलिए, अंडर इंशॉर्ड में कि रिपोर्ट ही हमें हमें बताती है, जो कि थोड़ी सी पिरानी है, लेकिन यही बताती है कि अभी भारत में जो पुरा life insurance का penetration है, वो सिफ 3.76% है, यह दो हुजार उनस का data में कोट कर रही हूं, विच इसलिए गलती बंदी, मुझे लगता है, लोग जो करते हैं, आप बताएए, if I'm wrong, कि timing, जब हमें insurance की जरूरत नहीं होती है, तब insurance खरीदना चाहिए, और यह समझते हैं नहीं, जब आपको ज आप बिल्कु सही बात बोल रहे हो, and this has a lot to do with the lack of income, मतलब एक इनसान अगर कमाना start करता है, और उसके पास बहुत सालों तक उसने struggle देखा, let's say, और बहुत time तक महनत कर रहा था, finally कुछ कमाने लगए, तो suddenly उसके दिमाग में वो हर खर्चा आजाता है, जो बहुत सालों से करना चाहता था, party करनी है, घुमने जाना है, parents के लिए कुछ अच्छा खरीरना है, या पटाफट loan लेके गाड़ी खरीर लेनी है, that's the best thing they can think of, but वो यह नहीं सोचते हैं, कि अगर loan लेके गाड़ी खरीर ली है, 20,000 रुपे के, let's say, आपकी EMI चल रही है, और आप ही को कुछ हो गया, तो वो 20,000 की EMI का burden तो आप अपने parents पर डाल के जाओगे, तो लोगों को यह सोचना चाहिए, बहुत बढ़ी गलती है, कि आप जब अपनी finances को खुद manage करने लगते हो, आपकी income आ भी रही है, आपके खर्चे भी बन रहे हैं, obligations भी बन रहे हैं, आपके dependence भी हैं, और तब आपको यह सोचना चाहिए, कि future छोड़ो, आज मैं मर गया तो क्या होगा, एक बहुत ही, आपको disturbing case बताता हूँ, एक तो Sunday, I think Monday, Sunday को जैपुन में बहुत तेज बारिश व इसके सामने वाली पहाडी पे कुछ 18-20 लड़के selfies ले रहे थे, weather enjoy कर रहे थे, बिजली गरी, 16 लड़कों की मौत हो गई, किसको पता था, मतलब अगर मैं वहां होता, तो आज शायद मैं भी नहीं होता यहां पे, क्योंकि कोई भी यह नहीं सोचता कि selfie लेने से बिजली भी आ सकती है, and second incident, एक HDFC bank का case था, I don't know, वो news में आय था कि नहीं, बट मेरे मुझे पता चला था, 25-year-old guy just died sitting on a table, कुछ पता नहीं चला कैसे, बस मैं यह बैठा हूं और मैं गया, लोग यह नहीं सोचते हैं कि कुछ भी हो सकता है, और आज अगर हम मर जाते हैं, तो घरवालो को घरवालों को liabilities देना चाते हैं, या कुछ पैसा देना चाते हैं, वो बहुत बड़ी बात है, जो लोग सोचते नहीं है, इसलिए रिटर्न अफ प्रीमियम जैसे प्लान ज्याएं वो बड़े अच्छे लगते हैं, कि उसमें प्रीमियम जो मैं देना हूं अगर मैं जिन्दा रहेंगी तो मुझे मिल रहा है, अच्छी बात क्या हो सकती है, ऐसा आना तो अच्छा ही लगता है सबकों, बड़ी बा अगर हम नहीं मरें, क्योंकि term insurance, as the name suggests, आप 65 तक का 75, जो भी age आप डिसाइड करोगे, उस age तक के लिए आप covered हो, उसके बाद अगर आपकी death होती है, तो आपको कोई पैसा नहीं मिलता है, तो लोग यह सोचते हैं, कि 65 का, सबसे बड़ा question ही लोगों को ही आता है, अगर मैं premium pay किया वह waste हो जाएगा, खर्चा हो गया, तो इसी चीज़ को capitalize किया companies ने, अब उनकी भी गलती नहीं है, वो लोग business करने के लिए बैठे हैं, उनको दिमाग दिया भगवान ने और वो use कर रहे हैं, और वो पैसा कमा रहे हैं, हम गलती है customers की जो जागरुक नहीं है, उनको यह लग रहा है कि एक हजार रुपे का premium अगर वो 2021 में भर रहे हैं, और 2018 में उनको वो एक ही हजार रुपे वापस मिल रहे हैं, तो वो एक हजार रुपे रहेंगे नहीं, वो inflation के कारण बहुत काम हो जाएंगे, अगर company मुझे बोले कि तुम्हारे existing premium में, मैं return of premium का feature डाल हो, only to receive it by, you know, heavy devaluation after 50 years, 60 years, तो फिर यह का investment है, it's like a mutual fund जो आपको negative returns दे रहा है, तो आप अगर extra पैसा आज अगर अपनी जेब से afford कर सकते हो, अगर आपको mutual fund पसंद नहीं है, FD में भी डाल दोगे हर महीने थोड़ा-थोड़ा पैसा, तो वो at least उसकी value तो बरकरार रहेग mortality charge में company बोलती है कि आपके जो units है investment के, उसमें से हम काट लेंगे हर महीने, या I think हाँ हर महीने ही कटता है वो, और जब आपका maturity हो जाएगा policy का, तो वो जितना भी charge कटा तो वो वापिस दे देंगे, और इसको advertise किया जाता है कि free of cost ULIP plan, इसमें कोई cost ही नहीं है, fund management को अग आपके returns कम बनते हैं, बट वही बात है, यहाँ पर दो तरह से नुकसान हो रहा है, यह charge आपके fund value में से काट के उधर pay कर दिया जाता है insurance company को, आपको पता भी नहीं चलेगा, तो अगर आज वो 1000 रुपे मेरे fund value में से कम हो रहा है, मतलब वो अगले 20 सालों तक वो 1000 रुपे अगर आपको 15% के return expected थे 20 साल के duration में, तो आपको 20% का नुकसान हो रहा है, क्योंकि 15% का तो profit नुकसान हुआ और 5% inflation पकड़ लो, तो companies इसको use करती है कि हम आपको वापस दे देंगे, यह free of cost है और लोगों को भी लगता है कि, और मुझे काफी लोगों ने question पूचा, मैं उ थोड़ा और सोचें हिस बारे में, खुझ सोचें कि अच्छा एक हजार रुपे अगर कंपनी को वापस ही करने है, तो आज काट क्यों रहे हैं, उसके पिछ तो लॉजिक होना चाहिए, तो अब आते हो वो, जो मिस्टेक अगला है, जुसके लिए आप कहते हो, एक कान से यूलिप, money back, endowment, इतनी दुश्मानी क्यों और ये नहीं, तो फिर क्या सही है? देखो, मैं पहले, सबसे पहले यूलिप प्याता हूँ, और इसके बाद एक common reason दूँगा, सारी policies को, except term insurance, मैं सारी policies को avoid करने का opinion रखता हूँ, मैं recommendation तो दे नहीं सकता, but yeah, यूलिप प्याता है सबसे पहले, it's a combination of life insurance plus investment, and इसका structure, mutual fund के structure से एक दम से मिलर है, जैसे आप mutual fund मे investment करते हो, आपको units मिलते हैं, similarly आप ULIP में investment करोगे, आपको उसके against भी units मिलेंगे, और ULIP में भी एक company के 18 funds हो सकते हैं, for example, large cap, large cap plus mid cap, hybrid fund हो सकता है, debt fund हो सकता है, तो आप choose कर सकते हो, आपका पैसा, किस fund में जाएगा, according to your risk and according to your expectation of returns, वो बात बिलकुल अच्छी है, कोई द fund switch करना चाते हो, तो mutual fund में आपको अपने units को बेचना पड़ेगा, और दूसरा fund खरीदना पड़ेगा, और बेचते ही आप पे लग जाएगा capital gain tax, but ULIP में अगर आपने 20 साल, 25 साल की policy लिया, उसमें आप जितनी बार भी, उसी AMC के funds में switch करोगे, तो कोई tax liability नहीं बनती है वो मिझे समझ आता है कि अच्छी बात है, जहां बुरी बात है वो यह कि अगर आप एक लाख रुपे पर annum का premium देते हैं, तो उसके against आपको most cases में 10 लाख रुपे का life insurance मिल जाएगा, यह जादा भी दे सकती हैं companies, वो जादा क्यों नहीं देती, उस पर मैं आता हूँ, but 10 लाख रुपे मतलग आपके annual premium का 10 times होना चाहिए, यह rule इसलिए रखा गया है, मतलब यह rule state यह करता है कि अगर आप 10 times premium life cover दे रहे हो अपने customer को, तो आपका customer tax benefit अवेल कर सकता है, तो उसके लिए यह minimum 10 times का rule रखा गया है, उसके बिना कोई खरीदेगा नहीं policy, तो companies वो ही कर 15-20 गुना at least है या नहीं, मतलब वो नाम के लिए एक cover आपको मिल रहा है, right, but main problem में आपको बताऊंगा, तो यह तो हो गया basic ULIP का structure, आप premium देते हो, आपका कुछ पार्ट, insurance premium में जाता है, जिसको हम बोलते है, mortality charge, और कुछ पार्ट जाता है, majority पार्ट जाता है investment में, अब new age जो ULIP है, उसमें दो ही टाइप के charge है, एक तो mortality charge और दूसरा है fund management charge, दोनों में GST होता है, fund management charge में GST आपको दिखाई नहीं देगा, क्योंकि वो एक overall percentage होता है, उसी के अंदर वो included होता है, और mortality charge plus 18% GST, आपके total charges है, अगर आपने online लिया है, new age ULIP लिया है, उसमें और क economically weaker section में डाल दिया, and if I am not wrong, यह number 88 to 90% है, इंडिया में, मतलब इंडिया की 90% जनता, आट लाग से तो नीचे ही कमा रही है, और pandemic के बाद क्या हो रहा है, वो आपको भी पता है, मुझे भी पता है, that means, अगर कोई इंसान ULIP लेता भी है, जोश-जोश में आके, उसने commit कर द जिनका business थप हुआ, और मैंने ऐसे भी लोग देखे है, जिनकी job चली गई है, तो nothing is safe, तो ऐसा इंसान, मानलो, 5 years from now, 5 साल तक उसमें premium भर दिया, अब वो premium नहीं पे कर पा रहा है, क्योंकि उसकी job चली गई है, या कोई भी financial distress है, मानलो, उस इंसान ने health insurance नहीं लिया था, और उसकी family में 10-12 लाग का bill आ गया, तो वो obviously अपना premium afford नहीं कर पाएगा, उस case में क्या होगा, उस case में company बोलेगी, तुमारी life में already बहुत 4 तरह की दिक्कर चल रही है, तुम struggle कर रहे हो financially, हम थोड़ी सी और problem देना चाहते है, problem यह है, कि हम तुमारा life insurance कर देंगे, आज से cancel, दूसरा problem हम दे रहे है, कि अगर आपका ULIP का lock-in अभी तक खतम नहीं हुआ है, तो आप अपना ULIP का fund value withdraw नहीं कर सकते, lock-in तक तो उसमें रखना पड़ेगा, बट अब वो move हो जाएगा, discontinued fund में, वहाँ पर आपको 4% के हिसाप से return मिलेगा, तो एक तो आप वैसे ही financial risk चगर कर रहे हो, और अगर उस time में आप मर जाओगे, तो अब आपके पास कोई life insurance नहीं है, और आपने जो महनत से पैसे जोड़-जोड़ के invest किये थे, अब उस पे 4% का ही return हो रहा है, return भी कम हो गया, तो इसी लिए मैं बार-बार बोलता हूँ कि never mix insurance and investment, क्योंकि insurance का जो premium है, वो SIP नहीं है, there's a big difference between SIP and premium, SIP में आप अपनी मर्जी से, अपनी हैसियत से invest करते हो, जब मन नहीं है, जब financial distress है, तो SIP रोक सकते हो, आपके existing investment पे कोई penalty नहीं लगती है, और आप चाहो तो mutual fund से अपना पैसा withdraw भी कर सकते हो, अगर सही में जरूरत है तो, unless we are talking about ELSS, ELSS में तीन साल का lock-in लता है, तो बाकी mutual fund में से आप कर सकते हो withdraw, और आपका जो term insurance, अगर आपने ये क्या होता है, मैंने term insurance लिया, एक करोड का, और mutual fund में अपना investment कर दिया, mutual fund में, let's say, मैं 50,000 की monthly SIP करता तो मैं उसको easily रोकूंगा, mutual fund की SIP रोकूंगा, अपना घर चला लोगा उस पैसो से, और जो 1000 रुपे का premium में pay कर रहा था, अपने term insurance के two words, वो continue रख सकता हूं, most cases में मैं उसको afford कर सकता हूं, and अच्छी बात है कि वो 1000 का premium increase नहीं होगा, तो 10 साल बात भी अगर 1000 रुपे ही दे रहा हूं, तो वो उस time के हिसाब से 500 रुपे, 600 रुपे ही बनेंगे, तो मुझे इंशूरंस और investment बिल्कुल अलग रखना चाहिए, तो आप क्या कहते हैं लोगों को, क्योंकि हम जब खरीदने जाएंगे insurance, हमें क्या पता, हमें तो इसकी ज़रूरत जब बुरा वक्त ह मैं कैसे जांचू काउन सी कंपनी जो हो मुझे देगी, वो ट्रॉस्टेड है, तो मैं क्या ब्रैंडड कंपनी ही चुनू, मैं कैसे जज़ करूं कि ये कंपनी अच्छी रहेगी, इसकी ज़रूरत तो मुझे बहुत समय के बाद होने वाली है, मन्दीब, यह बहुत तो आपको फोकस करना चाहिए एक ब्रैंड पे, क्योंकि अगर आप डेटा के थ्रू भी अगर आप उसको लैंड करने के कोशिश करोगे अच्छी कंपनी पर तो वह कभी भी ऐसी कंपनी नहीं निकलेगी, जो ब्रैंड नहीं है, मतलब कभी भी आपको सबसे छोटी कंपनी डेटा के अकॉर्डिंग सबसे अच्छी कंपनी मिल नहीं पाएगा, क्योंकि वह अच्छी कंपनी और अच्छा ब्रैंड उसने बिल्ड ही इस वजए से किया है, क्योंकि वह अच्छा परफॉर्म कर रही है, तो अगर आप इतना रीसर्च नहीं भी कर सकते हो, जस्त थिंक तो इसलिए यह regulated space है, यहां पर IRDA बीच में आएगा और उस company को किसी all company से acquire करवा के आपकी policy को बन नहीं होने देगा, अभी एक force major का clause आता है, section में भूल गया, sorry, force major के clause में लिखा होता है कि अगर कोई unforeseen event आया, जिसको control नहीं कर सकती company, उसकी वज़े से कंपनी को बहुत हो रहा है, तो वो आपका life insurance claim पास नहीं करेगी, which is a valid clause, क्यूंकि कई बार ऐसा हमने देखा है, कि company दिवालिया हो रही है, बट company के ऊपर करोड़ो रोपे का liability है, और force major का clause उस समय company को बचाता है, तो it's not like company आपका पैसा खा लेगी, चोरी कर लेगी, company के पास भाई जैनुर एक और दिखकत जो होती है, जुसके वज़ा से बहुत miss selling होती है, वो यह है कि हम जब insurance खरीते हैं, जो agent या, जो salesperson हमें वेट रेचता है, हम उसे अपना दोस मान लेते हैं, और हम खुझ से वो documents पढ़ने की जरुवत नहीं समझते हैं, हमारी इतनी दोस्ती हो जाती है, कि ह मुझे ऐसा लगता है कि अगर किसी इंसान के पास income का कोई source नहीं है, वो उसको घर चलाना है अपना या उसको भी पैसा कमाना है और अभी नहीं कमा पा रहा है, वो उसको बहुत सारी liabilities हैं, उसको अगर suddenly कोई आके बोले कि तु यह बेचेगा तो तुझे 25% commission मिल जाएगा या whatever the rate में भी, वो क्यों होना करेगा, वो भूका मरेगा नहीं, we have to understand this fact कि वो अपना रोजी रोटी कमा रहा है, हमको जो blame डालना चाहिए, वो डालना चाहिए companies पर, companies अपनी training में सिखाती है agents को कि तुमको policy ऐसे बेचनी है, तुमको policy ऐसे बेचनी है, term insurance का तो नाम ही मत ल जाता है, literally, कुछ एजेंट ने मेरे YouTube वीडियो के नीचे आके ये लिखा है कि हमें training में यह सब सिखाया जाता है, तो अगर उनको सिखाया है, यह सब जा रहा है, और अगर वो खुदी financial literate अभी तक हुए नहीं है, तो वो आगे जाके काम भी ऐसे ही गरेंगे, और उनको सी का commission की मिल रहा है, they are proud of themselves की अच्छा, we are able to make a limit, सबसे ज़्यादा commission मिल जाता है, और पहला commission मिल जाता है, और पहला commission मिल जाता है, और पहला commission मिल जाता है, और फिर agent निकल जाता है, but you are very right, यह सब हम agent को नहीं बोल सकते हैं, कि वो बुरा काम करें, company or regulator का role बहुत important हो जाता ह अगर आप कमाने लग गए हो, ITR फाइल करने लग गए हो, आप पे dependence हैं, यह आपको लगता है कि ठीक है, dependence आएंगे, you are not going to end up like a nomad, जहां पे आप ट्रैवल कर रहे हो, आपकी कोई family नहीं है, उस case में आप पे अगर कोई dependent नहीं है, you don't need a life insurance, but अगर सही में आपे dependent है, तो आपको अपनी life आज के आज secure करनी चाहिए, और जितना weight करोगे, उतना आपके जो premiums है, age के साथ साथ वो भी बढ़ते जाएंगे, and आपको यह देखना है कि मेरी income का, annual income का, 15-20 गुना मुझे life insurance cover चाहिए, वो कहां मिल रहा है, अगर term insurance के बजाए किसी और जगा बे मिल रह ताकि आज अपने पैसे जादा से जादा invest कर सकते हो, अगर आप अपने young years में invest नहीं करोगे, तो फिर आप वो वाली wealth achieve नहीं कर पाऊगे, जो आपको सुनाई देती है, internet पे articles में दिखाई देती है, इसने इतना कमालिया, उतना कमालिया, वो young years में आप invest करना स्टार्ट कर ही सकते हो, तो वो investment के तरफ divert करो, यह मेरा suggestion रहेगा. झाल